गुड मॉर्निंग बच्चों, glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, न्यूमेरिकल्स की इस बृहद श्रृंखला में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आपको समय-समय पर बोर्ड के न्यूमेरिकल की वीडियो मिलती रहे बच्चों। तो बच्चों, वॉल्यूम नंबर 21 है, 20 वीडियो आपके लिए बना दी है बच्चों, और पूरी कोशिश की जा रही बच्चों कि आप क्वेश्चन को समझ जाएं बच्चों। तो बच्चों, क्वेश्चन नंबर जो 14 है और इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है बच्चों, तो क्या कह रहा है, संलग्न चित्र में एक एल सी आर परिपथ दिखाया गया है। प्रत्यावर्ती धारा स्रोत की वोल्टता V is equal to hundred sine five hundred T से प्रदर्शित है। परिपथ के लिए गणना कीजिए प्रतिबाधा, शक्ति गुणांक, धारा का शिखर मान। आपको ये ज्ञात करना, थोड़ा बड़ा सा क्वेश्चन है बच्चों, 3 नंबर में आपको आ सकता है बच्चों। तो मैं यहां से शुरू करता हूं। V कितना दिया है बच्चों, hundred hundred sine five hundred T, ये इक्वेशन नंबर 1 हो गया। और जो इसका मूल समीकरण है V is equal to V zero sine omega T, ये इसका मूल समीकरण है। इससे इसकी तुलना कर देंगे बच्चों। तो वी जीरो कितना आ गया बच्चों, वी जीरो हंड्रेड, तो धार वोल्टेज का शिखर मान इतना वोल्ट आ गया बच्चों। तो हमने क्वेश्चन नंबर, अभी तो हमने जो है धारा का शिखर मान निकाला, वोल्टेज तो आपको प्राप्त हो गया बच्चों। और बच्चों यहाँ पर जो है ओमेगा का मान कितना आया बच्चों, ओमेगा का मान कितना आया बच्चों, ये देखो ओमेगा के टी, टी से मल्टीप्लाई है, यहाँ 500 टी से मल्टीप्लाई है, तो ओमेगा आपका आ गया 500। ओमेगा होता है बच्चों टू पाई एफ बराबर आ गया 500, तो एफ बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, ये देखो 500 बटे टू पाई, तो कितना हो जाएगा बच्चों, ढाई सौ अपॉन पाई, इतना आ गया बच्चों। एफ की वैल्यू कितना आएगी, ढाई सौ अपॉन पाई आ गई बच्चों, ठीक है ना बच्चों। अब बच्चों जो है हमको आगे इसको सॉल्व करना है बच्चों, थोड़ा थोड़ा सा आप इसमें ध्यान देंगे बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर ओमेगा ये निकाल दिया है, एफ की हमें आवश्यकता पड़ेगी, तो एफ हमारा निकला है बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों हम एक्सएल निकाल देंगे, एक्सएल और एक्ससी। एक्सएल, एक्सएल बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, ओमेगा एल, ठीक है बच्चों। ओमेगा कितना आया है बच्चों हमारा 500, और एल कितना दिया है बच्चों, यहाँ देखिए, ये देखिए एल जो है, ये देखिए पॉइंट वन सिक्स दिया है बच्चों। तो बच्चों जब जो है 500 को पॉइंट वन सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 80 आ जाएगा बच्चों, 80 ओम आ जाएगा बच्चों, ठीक है। अब आपको एक्स सी चाहिए इसमें, ठीक है। एक्स सी बराबर होता है वन अपॉन ओमेगा सी, तो वन अपॉन ओमेगा कितना है बच्चों, 500 है, और सी कितना है बच्चों, यहाँ दिया है चालीस माइक्रो फैरेड। ठीक है बच्चों, तो चालीस माइक्रो फैरेड को फैरेड में बदलेंगे तो दस चालीस गुणा दस घात ऋण छः। ठीक है बच्चों, तो कितना हो जाएगा वन अपॉन कितना हो जाएगा बच्चों, ये जो है कितने शून्य है बच्चों इसमें देखिए एक दो तीन, तो तीन घात, और पाँच को कितना हो गया बच्चों बीस गुणा गए, ये कितनी घात, तीन घात है, यहाँ ऋण की छः घात हैं, तो ऋण की कितनी घात हो जाएगी बच्चों, ऋण तीन घात हो जाएगी बच्चों। ठीक है बच्चों, और बच्चों जो है इसको जो है अगर हम सॉल्व करेंगे, इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, एक हज़ार होगा कि नहीं होगा बच्चों, ये दस का ऋण तीन ऊपर जाके हज़ार बन जाएगा और बट्टे बीस हो जाएगा, और बीस से इसको वो करेंगे हम तो कितना आ जाएगा बच्चों, पचास, पचास ओम, एक्स सी पचास ओम आ गया बच्चों। और ये भी कितना आ गया, ये एक्स एल कितना आया था बच्चों हमारा, एक्स एल, एक्स एल हमारा कितना आया है, अस्सी ओम आया है बच्चों। ठीक है, दो चीज़ आ गई हमको। अब देखिए बच्चों हमने जेड निकालना है, अब क्या निकालना है, प्रतिबाधा निकालनी है। L R L C R परिपथ की प्रतिबाधा हमको निकालनी है बच्चों। तो जेड बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, आपको आता है under root R square plus XL minus X C का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, क्योंकि एक्सएल बड़ा है, एक्सएल बड़ा है ना बच्चों, एक्स सी से देखिए पचास से चार, एक्सएल माइनस एक्स सी का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, तो इसको निकाल देंगे। आर कितना दिया है बच्चों आपको, चालीस दिया है, तो चालीस का वर्ग धन अस्सी ऋण पचास का वर्ग। ठीक है बच्चों, ये देखिए बच्चों, तो ये क्वेश्चन थोड़ा लंबे क्वेश्चन है बच्चों, आपको ध्यान देना है। जेड बराबर अंडर रूट कितना हो जाएगा, चालीस का वर्ग कितना हो जाएगा, सोलह सौ हो जाए, चालीस गुणा के चालीस, चार चौको सोलह, और अस्सी में से पचास अगर आप घटा देंगे तो ये तीस हो जाएगा, और तीस का वर्ग, तीस का वर्ग कितना हो जाएगा बच्चों, तीस गुणा के तीस, तीन तिया नौ, नौ सौ हो जाएगा, और ये हो जाएगा बच्चों under root two five zero zero हो जाएगा, और इसका कितना हो जाएगा पचास। ठीक है बच्चों, ये पचास ओम इसकी प्रतिबाधा आ गई है बच्चों, पचास ओम इसकी क्या आ गई है बच्चों, प्रतिबाधा आ गई है, है ना बच्चों। अब शक्ति गुणांक जो होता है, शक्ति गुणांक, शक्ति गुणांक बच्चों इसको हम डिफाइन नहीं कर पाएंगे इसमें, क्योंकि हमको इसको निकालना भी था बच्चों। तो शक्ति गुणांक जो होता है कॉस फाई होता है बच्चों, कॉस फाई जो होता है बच्चों वो आर अपॉन जेड के बराबर हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है बच्चों, आर अपॉन जेड के बराबर। आर कितना दिया है बच्चों, आर कितना है बच्चों, फोर्टी है। ठीक है बच्चों, आर कितना है बच्चों, फोर्टी है, और जेड कितना है बच्चों, फिफ्टी है, तो इससे ये कट गया और ये आ जाएगा पॉइंट एट। ठीक है, पॉइंट एट आ गया। ठीक है बच्चों, अब धारा का शिखर मान हमको ज्ञात करना है बच्चों। यहाँ पर ये ज्ञात करना था, इस शक्ति गुणांक भी ज्ञात कर लिया है। ये देखो बच्चों हमने क्या क्या ज्ञात किया है बच्चों, प्रतिबाधा हमने ज्ञात कर ली है, शक्ति गुणांक ज्ञात कर दिया है, धारा का शिखर मान हमको ज्ञात करना है बच्चों। तो धारा का शिखर मान कैसे ज्ञात होगा, आई बराबर आई जीरो, आई जीरो जो होगा वो भी जीरो, we zero बटे क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा बच्चों। और वी जीरो कितना निकाला है बच्चों, ये देखिए वी जीरो कितना निकाला है बच्चों, सौ निकाला है। जेड कितना निकाला बच्चों, जेड कितना निकाला है, पचास निकाला है। ये देखिए बच्चों पचास निकाला ना बच्चों, ये देखो वी जीरो बटे जेड। तो वी जीरो कितना है बच्चों, वी जीरो कितना है, सौ निकाला था हमने, आपने लिख दिया होगा। जेड कितना है बच्चों, कितना है बच्चों, पचास है, तो कितना हो जाएगा, दो एम्पियर। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, ये ये अच्छा क्वेश्चन है, आपको तीन नंबर में पूछा जाएगा बच्चों। तो आपने इसमें तीन नंबर की प्रैक्टिस करनी है बच्चों। तो लिए चलते हैं आपको अगले क्वेश्चन की ओर। तो बच्चों अगला क्वेश्चन आपके मोबाइल स्क्रीन पर है। एक श्रेणी, एक श्रेणी एल सी आर परिपथ जिसमें एल बराबर दस हेनरी, सी बराबर चालीस माइक्रोफैरेड तथा आर बराबर साठ ओम को दो सौ चालीस वोल्ट के प्रत्यावर्ती आवृत्ति के प्रत्यावर्ती धारा स्रोत से जोड़ा गया है, गणना कीजिए। ये गणना करनी है। स्रोत की कोणीय आवृत्ति जो परिपथ को अनुनाद की अवस्था में लौटा जाता है। ठीक है बच्चों, अनुनादी आवृत्ति पर धारा कितनी होगी, प्रेरक के सिरों के बीच अनुनाद की दशा में वर्ग माध्य मूल मान क्या होगा बच्चों। तो बच्चों एल सी आर परिपथ में, एल सी आर परिपथ में ध्यान देंगे बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। परिपथ में अनुनाद कब होता है, अनुनाद की स्थिति, अनुनाद की स्थिति तब होती है बच्चों जब धारतीय प्रतिघात, प्रेरण प्रतिघात एक्सएल और एक्ससी आपस में बराबर हो जाते हैं। ठीक है बच्चों, ये देखिए बच्चों, तब जो है यहाँ पर अनुनाद की स्थिति हो जाती है बच्चों, धारा का आयाम बहुत बढ़ जाता है। तो एक्सएल का मान क्या है बच्चों, ओमेगा एल, एक्ससी का मान क्या है बच्चों, ओमेगा सी। ठीक है बच्चों, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ओमेगा स्क्वायर एल सी बराबर वन हो जाएगा। ये देखिए बच्चों, omega square L C one हो जाएगा और ओमेगा स्क्वायर बराबर वन अपॉन एल सी हो जाएगा बच्चों। तो ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, one upon under root L C. तो सबसे पहले आपने वही निकालना है। ये देखिए, ये देखिए स्रोत की कोणीय आवृत्ति जो परिपथ में अनुनाद की अवस्था में लौट, लौट में लाता है। ठीक है बच्चों, तो ओमेगा निकालना है बच्चों, आपने यहाँ पे सिंपली आपने क्या निकालना है, ओमेगा निकालना है बच्चों। तो यहाँ पर हम ये देखिए बच्चों, यहाँ पर हमने निकाल दिया, तो मैं यहाँ पर निकाल दूं बच्चों, इसमें ये देखिए यहाँ पर निकाल दूं तो ओमेगा बराबर one upon one upon under root L C. अब दोनों के मान यहाँ पे रख देने हैं, वन अपॉन एल, एल की वैल्यू कितनी है बच्चों, यहाँ पर दिया है बच्चों, ये देखिए आपने पहले ही लिख दिया होगा, एल की वैल्यू है दस हेनरी और सी की वैल्यू है चालीस माइक्रोफैरेड। ठीक है बच्चों, पहले आप लिख दो इसको बच्चों, ये एल की वैल्यू है दस और सी की वैल्यू है चालीस माइक्रो फेरेड, तो चालीस गुणाएंगे दस की घात ऋण छः, ठीक है ना बच्चों। अब बच्चों इसको हमें सॉल्व करना है, तो सॉल्व करना है तो कितना हो जाएगा बच्चों, one upon under root, under root ये यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चों, ये टेन की पावर माइनस फाइव बचा बच्चों, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर जो है ये हो जाएगा चार सौ गुणा दस की घात ऋण छः, ठीक है ना बच्चों। हाँ, इतना यहाँ पर आपका बच गया बच्चों, ठीक है ना। और अब इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करना है बच्चों तो कितना हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन चार सौ का वर्गमूल कितना है बच्चों, बीस, और ten to power minus six का कितना है, ten to power minus three आया, ठीक है बच्चों। ये ten to power minus three ऊपर गया तो ये वन थाउजेंड हो गया, अपॉन कितना हो गया ट्वेंटी, इससे ये कैंसिल हो गया, दो से हमने डिवाइड किया तो पचास आ गया, ठीक है बच्चों। तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा, रेडियन प्रति सेकंड, इसका मात्रक होता है बच्चों। तो ओमेगा हमने यहाँ पे निकाल दिया है बच्चों, ये तो हमने सूत्र निकाला था बच्चों, ओमेगा आपके पास निकल गया बच्चों। अब हमने I R M S निकालना है, I R M S बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, वोल्टेज अर्थात वी आर एम एस और बटे क्या हो जाएगा बच्चों, बटे कितना हो जाएगा आर। ये देखिए बच्चों, यहाँ देखिए, क्योंकि यहाँ पर जो है जब एक्सएल और एक्सी बराबर हो जाएंगे तो मैं बताता हूँ बच्चों, देखिए यहाँ पर देखिए जेड बराबर जो होता है बच्चों, जेड बराबर जो होता है वो होता है R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर ये दोनों आपस में बराबर हो रहे हैं तो जेड कितने के बराबर आ जाएगा बच्चों, ये तो बराबर हो गए आर स्क्वायर प्लस ये तो जीरो हो गया बच्चों, तो जेड किसके बराबर आ गया है, आर के बराबर आ गया बच्चों। इसलिए हम जो है ये देखिए, इसलिए हम जब क्या कर रहे हैं बच्चों, यहाँ देखिए जब I R M S निकाल रहे हैं तो केवल बटे में जेड नहीं लिख रहे हैं बच्चों, ठीक है। जेड की जगह पर कितना आ गया, आर आ गया। तो V R M S value आपको कितनी दे रखी है बच्चों, दो सौ, V R M S value आपको दो सौ चालीस दे रखी है बच्चों, और आर की वैल्यू कितनी है बच्चों, साठ, आर की वैल्यू कितनी है, साठ है बच्चों। आप ऊपर देख सकते हैं बच्चों, ये देखिए फिर बताते हैं आपको, आर की वैल्यू कितनी है बच्चों, साठ है। तो जब हम दो सौ चालीस में, ये देखिए दो सौ चालीस में साठ से भाग देंगे तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, छः चौको चौबीस, तो ये कितना आ जाएगा बराबर चार एम्पियर, ठीक है बच्चों। आई की वैल्यू हमारी चार एम्पियर आ गई है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब हमने क्या निकालना बच्चों, ये देखो अनुनादी आवृत्ति पर धारा ये निकल गई है बच्चों। ये देखो ये पहला हमने कोणीय आवृत्ति भी, कोणीय आवृत्ति भी निकाल दी है, अनुनादी धारा भी निकाल दी है। प्रेरक के सिरों के बीच अनुनाद की दशा में वर्ग माध्य मूल मान, ठीक है, ये ज्ञात करना है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब हमने यहाँ पर वी आर एम एस यहाँ पर जो है उसके सिरों पे निकालना है एक्स एल बराबर। तो यहाँ ध्यान देना है बच्चों, तो एक्स एल बराबर ये एक्स एल क्या है बच्चों, ये प्रतिरोध है, है ना बच्चों, प्रतिघात है। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, V R M S, V R M S और बटे कितना हो जाएगा, बटे ये, ये प्रतिरोध बराबर क्या हो जाएगा, V is equal to I R होता है बच्चों, V is equal to I R होता है, ये तो प्रतिरोध है, आर we upon आई, ठीक है बच्चों, we upon आई हो जाएगा I R M S, ठीक है बच्चों। एक्स एल बराबर तो इतना हो गया बच्चों, ठीक है। और एक्स एल बराबर क्या होता है, यहाँ पर जो है इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी है बच्चों। तो बच्चों ये वैल्यू हमें ज्ञात करनी है, प्रेरक के सिरों पर वर्ग माध्य मूल मान। तो कितना हो जाएगा, वी आर एम एस बराबर क्या हो जाएगा, I R M S into X L, into X L, ठीक है बच्चों। तो कितना हो जाएगा, I R M S कितना आया था बच्चों, चार आया था, और एक्स एल कितना आया था बच्चों, हमने ज्ञात किया था बच्चों, एक्स एल ज्ञात क्या करना बच्चों, उसने दे रखा है बच्चों, एक्स एल बराबर ओमेगा एल, ठीक है बच्चों, omega L, X L omega L के बराबर होता है। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए बच्चों एल कितना दिया है बच्चों, यहाँ देखिए एल कितना दिया है दस, और ओमेगा कितना निकाला है बच्चों हमने, ओमेगा यहाँ पर ये देखिए बच्चों ओमेगा हमने पचास निकाला है, तो दस गुणा पचास, ठीक है बच्चों, ये देखिए तो कितना हो जाएगा बच्चों, चार गुणा गए ओमेगा हमारा पचास आया था बच्चों और एल है दस, ठीक है बच्चों। तो जब हम इसको गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, ये पाँच चौको बीस, दो सौ गुणा गए दस, या हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणा दस की कितनी घात, एक दो तीन घात, दस की घात तीन वोल्ट हो जाएगा बच्चों, ठीक है बच्चों। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व हो जाता है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब हम आपको अगले क्वेश्चन की ओर लिए चलेंगे बच्चों। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, दो हेनरी का एक प्रेरकत्व 18 माइक्रोफैरेड का एक संधारित्र तथा 10 किलो ओम का एक प्रतिरोध 20 वोल्ट के प्रत्यावर्ती स्रोत से परिवर्ती होने वाली आवृत्ति के साथ जुड़े हैं, ज्ञात कीजिए किस आवृत्ति के लिए धारा अधिकतम होगी, अधिकतम धारा का मान क्या होगा बच्चों। तो सबसे पहले बच्चों आपको ये देखना है कि किस आवृत्ति के लिए धारा अधिकतम होगी, उसको कहते हैं अनुनादी आवृत्ति। उसको क्या कहते हैं बच्चों, अनुनादी आवृत्ति। अनुनादी आवृत्ति पर धारा अधिकतम होगी। ठीक है बच्चों, अनुनादी आवृत्ति पर धारा क्या होगी, अनुना अधिकतम होगी। और अनुनादी आवृत्ति कब आती है बच्चों, एक्स एल बराबर ओमेगा एल और एक्स सी बराबर वन अपॉन ओमेगा सी, जब ये दोनों आपस में क्या होंगे बच्चों, बराबर होंगे। तो एक्स एल बराबर एक्स सी, तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, ओमेगा एल बराबर वन अपॉन ओमेगा सी, या हम क्या कह सकते हैं बच्चों, ओमेगा स्क्वायर एल सी बराबर वन, तो ओमेगा स्क्वायर बराबर कितना हो गया, वन अपॉन एल सी। ठीक है बच्चों, अब हमने फ्रीक्वेंसी निकालनी है, तो ओमेगा के ही अंदर क्या है, ओमेगा को क्या लिखेंगे, टू पाई एफ का होल स्क्वायर बराबर वन अपॉन एल सी। ठीक है बच्चों, तो four pi square F square बराबर वन अपॉन एल सी, तो एफ स्क्वायर का मान कितना आ गया बच्चों, one upon four pi square L C, या हम कह सकते हैं बच्चों, ये देखिए थोड़ा ऊपर करता हूँ, या हम इसको कहते हैं एफ इज इक्वल टू, इसका वर्गमूल लेंगे, वर्गमूल लेंगे one upon four pi square L C, और जब इसका वर्गमूल ले लेंगे तो ये हो जाएगा one upon two pi under root L C. ठीक है बच्चों, अब हमने इसकी वैल्यू ज्ञात करनी है बच्चों, सब आपको दे रखा है। तो एफ बराबर कितना हो जाएगा, one upon two into three point one four और अंडर रूट एल, एल और सी दोनों की वैल्यू आपको दे रखी बच्चों। तो एल की वैल्यू कितनी दी है बच्चों, यहाँ देखो ऊपर आपने पहले लिख दिया होगा बच्चों दो हेनरी और यहाँ पर अट्ठारह माइक्रोफैरेड है बच्चों, थोड़ा आप इसको पहले लिख देंगे बच्चों। ये देखिए, तो दो हेनरी दिया है, दो गुणा के अट्ठारह माइक्रोफैरेड दिया, तो अट्ठारह गुणा कितना हो जाएगा बच्चों, दस की घात ऋण छः हो जाएगी बच्चों। तो बच्चों इसको हम यहाँ पे सॉल्व नहीं करेंगे, ये सॉल्व करके मैंने रखा है बच्चों। तो बच्चों ये हो जाएगा छब्बीस दशमलव पाँच हर्ट्ज। ठीक है बच्चों, ये आपको हल करना बच्चों, क्योंकि हल करेंगे तो इसमें जो है बहुत बड़ी वीडियो बन जाएगी, आप इसको यहाँ पे हल कर सकते हैं। तो फ्रीक्वेंसी हमारी निकल गई है। अब हमने धारा का अधिकतम मान निकालना है, आई मैक्सिमम, आई मैक्सिमम निकालना है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, भी अपॉन जेड। ठीक है बच्चों, और जेड किसके बराबर आ जाएगा बच्चों, यहाँ पे मैंने पहले बताया है जेड आर के बराबर आ जाएगा, we upon are, are के बराबर आएगा बच्चों जेड। तो भी कितना दिया है बच्चों, भी जो है हमारे पास बीस वोल्ट दिया है और आर जो दिया है वो दस किलो ओम दिया है, तो दस किलो ओम को हम ओम में बदल देंगे, दस की घात तीन से गुणा कर देंगे बच्चों। तो बच्चों अब कितना आ जाएगा बच्चों, ये ये इससे डिवाइड हो गया, टू हो गया, तो two into ten to power minus three. ठीक है बच्चों, इतना एम्पियर ये आ गई है बच्चों। ठीक है बच्चों, इतना एम्पियर।
तो बच्चों अगली वीडियो की प्रतीक्षा में, तब तक बच्चों आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।